प्रेस्द लोड सभी को जैमसी की आज मैं आप लोग के साथ में अपने जीवन की एक छोटी से गवाई शेयर करने जा रहा हूँ ताकि आप लोग भी जान सकें कि हमारा परमेश्वर कितनी अद्बुद युक्ति करने वाला परमेश्वर है और वो जिन्दा खुदा है तो बात है 2022 31 दिसंबर की हम अपने चर्च में थे और 2023 आने वाला था और हम अपने चर्च में नए साल की प्रात्ना कर रहे थे तो सब लोग अपने अपने जीवन की गवाई दे रहे थे और बहुत से लोग कह रहे थे कि नए साल के लिए परमेश्वर ने मुझे बात की और मुझे ये वचन दिया तो उस समय मैंने परमेश्वर सब लोग ये बात बोल रहे कि मुझे परमेश्वर ने ये वचन दिया नए साल के लिए मुझे परमेशन ने 2023 के लिए ये वचन दिया है तो मैंने का कि परमेशन मेरे साथ है कि नहीं है तो मेरे मन में ये था कि परमेशन मेरे साथ है कि नहीं है तो मैंने ये का कि परमेशन इस नए साल के लिए मेरे लिए क्या वचन है तो एकदम से मेरे मन के अंदर वचन आया, मत डर में तरह साथ हूँ, तो मेरे सोचा कि ये वचन सच में परमेशर की ओर से है, या फिर मेरे खुद के मन की विचार है, तो मेरे मन के अंदर ये वचन आया, कि मत डर में तरह साथ हूँ करके, हम नाइट में प्रेयर कर रहे थे 31 को और 12 बच गे उसके बाद 23 आ गया तो उस समय प्रोमिस कार्ड बटे प्रोमिस कार्ड में आपको बता दूँ यह छोटा सा कार्ड होता है जिसमें सामने आयत होती है और पीछे कलेंडर होता है तो यह कार्ड जो है बट रहे थे तो मैंने कहा कि परमेश्वर अगर वो वचन मत डर में तेरे साथ हूँ तेरी और से है तो जब भी मैं वो प्रोमिस कार्ड उठाता हूँ तो उस प्रोमिस कार्ड में वही वचन मुझे मिलना चाहिए जैसे कि वचन में लिखा है दो या तीन गवाओं की बाद से हर बात पकी मानी जाए तो मैंने प्रात्न गरके वो प इसमें ये अद्बूदृती से ये वचन दिया, ये प्रोमिस कार्ड ये वचन मेरे पास आने से पहले ہी प्रमिष्वन तो मेरे मन में डला कि मत डर मैं तरыв सात हूँ और जैसे में अस वचन को देखा, क्योंकि हमने जब बिमारों के लिए प्रातना की फोन कोल पर वीडियो कोलिंग पर वोईस कोल पर तो ऐसे से लोग चंगे हुए दिन में कुछ ऐसे भी थे जो कई जगा प्रातना करवा चुके थे या कई मिनिस्ट्रियों में जाकर प्रातना करवा चुके थे और बहुत से ऐसे लोग थे जो कई सालों से विमार थे तो हमने जब प्रात्ना की तो सचमुच परमेश्वर हमारे साथ होकर अद्बुत काम करता रहा और अद्बुत रीते से लोग चंगे हुए और छुटका रहे पाए और जो वीडियोस हम बनाते थे उसके दोवार अभी बहुत से लोग के जीवन बदले जिन्होंने कभी सुसुमाचार को नहीं सुना था उन लोगों ने सुसुमाचार को सुनकर अपना मन फिराया तो सचमच परमेश्वर ने इस वचन के नुसार 2023 में हमारे साथ किया तो 2023 में मैंने परमेश्वर का धन्यवाद किया इस कार्ड के लिए इस वचन के लिए जो परमेश्वर ने मुझे दिया क्योंकि सचमच परमेश्वर हमारे साथ रहा और 2023 हमारे लिए बहुती blessing रहा मारी ministry के लिए बहुती blessing रहा क्योंकि परमिश्वर खुद Jesus World की अमीत अबरहा मनिश्वर के साथ था तो हमने परमिश्वर का धन्यवाद किया इसके लिए और फिर अभी New Year आने से पहले 2024 आने से पहले दो-चार दिन पहले और फिर मैंने खा कि परमिश्वर 2024 के लिए आपका क्या वचन है हमारे लिए तो एकदम से मेरे मन में आया कि परमिश्वर तेरे कामों में आसिस देगा तो ऐसा मेरे सामने वचन आया तो जब हम 2023 दिसंबर 31 नाइट को प्रातना कर रहे थे और रात के 12 बज़े जब 2024 आगया तो प्रामिस कार्ड बठने लगे और फिर से मैंने परमिश्वर से वही का कि परमिश्वर अगर वचन तेरी और से है तो वो प्रामिस कार्ड के अंदर वचन में को मिले तो मैंने खा कि परमेशर जो वचन तुने मुझे अभी दो-चार दिन पहले दिया था कि मैं तेरे कामों में आसिस दूँगा वही वचन प्रभू मैं चाहता हूँ अगर तेरी और से है तो जो मैं प्रोमिस कार उठाता हूँ उसमें वही वचन निकले तो मैंने धन्यवाद करके उस कार्ड को उठाया उसमें से बहुत से लोग कार्ड उठा रहे थे और जब मेरा नमबर है तो मैंने धन्यवाद किया उस कार्ड को उठाया और जैसे मैंने कार्ड को उठाया उसको पलटा तो लिखा था तेरा परमेश यहुआ तेरे सारे कामों में तुझको आसिस देगा विवस्ता विवरन 15 का 18 तो यह देख करके एकदम से मेरा मन आनन से भर गया और एकदम से बड़ा अंदर से मेरा हिर्दे इतना हुआ कि परमेश कैसे अद्बुत काम को करता है मेरे परियों यह आम बात नहीं है कि परमेश जो वचन हमें दे रहा है हमारे मनों में हाँ बहुत से लोग को आपको वचन देता होगा मगर उस पर एक महुर लगानी वो परमेश ने मेरे साथ किया उस पर महुर लगा दी कि जो प्रोमिस कार में ने उठाया उसमें भी वो ही से वचन निकला ऐसा कैसे हो सकता है ये मेरे लिए बहुत अद्भूध है आलोकिक है तो हमारा परमेश्य कितना अद्भूध है और जीवित है वो बात करता है अपने वचन के दुवारा और किस तरीके से बात करता है वो सचमुच अद्भूध है पहले चार-पांच दिन पहले उसने मुझे वचन दिया फिर मैं प्रोमिस कार उठाता हूँ जिसमें कि बहुत सारे लोग उठा रहे हैं मुझे पता नहीं किसमें क्या लिखा है उठाता हूँ पलट के देखता हूँ तो उसमें वही वचन मिलता है तो ये बहुत अद्भूध है मेरे लिए सचमुच ये बहुत बड़ी गवाई है और ये मुझे बहुत खास बनाती है येशू मसी में मुझे इस्पेसल फिल्ख राती है कि वो मुझे से इतने खास ढंग से इतने इस्पेसल तरीके से बात कर रहा है मैं खास हूँ आप खास है जैसा कि लिखा है तेरा परमेश्य यहुवा तेरे सारे कामों में तुझको आसिज देगा तो मेरे पिरियो मेरा काम क्या है मेरा काम परमेश्य की महिमा करना और येशू मसी के सुस्मचार को पूरे जगत में फैलाना है तो मैं विश्वास करता हूँ परमेश्य मेरे इस काम में जो मैं परमेश्य के लिए करता हूँ मुझे आसिज देगा वो मुझे बढ़ाएगा, वो हमारी मिनिस्ट्री को बढ़ाएगा, वो हमारी सेवा के सीमाओं को बढ़ाएगा इस 2024 में हमने बहुत कुछ सोचा है कि हम परमेश्य के राज्जी के लिए करेंगे और सच बताऊं तो मेरे जीवन का सपना यही है कि मैं बड़े बड़े कुरूसेड करूँ, चंगाई सबाए करूँ, लोग को सुसमाचार परचार करूँ हजारों और लागों की भीड में परमेश्य के सुसमाचार परचार को बताऊं मैं विश्वास करता हूँ 2024 में परमेश्य अद्भुद रीति से हमारे दोवर अपनी महिमा लेगा, मैं आप लोगों को भी उसाहित करना चाहूंगा, अगर आप परमेश्य के लिए कुछ करना चाहते हैं, तो खड़े हो जाएं, यह साल है बड़ी बेदारी का, परमेश्य आपके दवारा बड़े-बड़े काम करना चाहता है, बस अपने आपको सेवा के लिए प्रभु येश्य मसी के लिए दे दीजिए, और सच्चाई से खराई से परमेश्य के सेवा कीजिए, तो यह मेरी छोटी से गवाई थी, इस गवाई के दवारा परमेश्य आप सभी को जय मसी की, गॉल्ड ब्लेस योल